Okay okay, तो आज की इस वीडियो में मैं सर्वाइव करने वाला हूँ hundred days G T A five में, वो भी एक zombie apocalypse के अंदर। तो स्टार्टिंग में ये वायरस जो है उतना ज्यादा फैलेगा नहीं, तो स्टार्टिंग में हमें ज्यादा खतरा नहीं होगा, लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरते जाएंगे वैसे वैसे ज़ॉम्बीज का तादाद और उनका आतंक बढ़ता जाएगा। तो भाई वीडियो को पूरा जरूर देखना। और मैंने हंड्रेड डेज के वीडियोस तो बहुत सारे बनाए और हंड्रेड डेज बहुत सारे वीडियोस में मैंने सर्वाइव करा, लेकिन आज के ये हंड्रेड डेज का वीडियो बहुत ही ज्यादा अमेजिंग होने वाला है, तो इसलिए वीडियो को पूरा जरूर वॉच करना। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को जरूर दबाना, ताकि ऐसे वीडियोस बनाने में मुझे और भी ज्यादा मजा आए। तो चलो फिर शुरू करते हैं आज का hundred days in G T A five in a zombie apocalypse.
Michael, I need some space.
Okay okay, तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जो है वायरस जो है वो नॉर्मल तरीके से फैलेगा, मतलब सब कुछ नॉर्मल होगा। धीरे धीरे जो है ये वायरस अपना असर दिखाना स्टार्ट कर देगा। इसलिए थोड़ी सी मस्ती की, शहर को भी थोड़ा सा आसपास जाके देखा, सारे लोग बहुत मस्ती कर रहे थे, शायद उनको पता भी नहीं है, अंदाजा भी नहीं है थोड़े दिनों में यहाँ पे क्या फैलने वाला है और क्या आने वाला है। खैर तो अमांडा के साथ टेनिस खेलने के बाद घर लौटा तो देखा जिमी गेम खेल रहा। उसको मैंने बोला था कि थोड़ा ट्रेनिंग कर ले, थोड़ा ट्रेनिंग करने को, लेकिन वो ट्रेनिंग तो कर रहा था लेकिन शूटिंग गेम को खेल के। अब वायरस जो है वो असर दिखाना धीरे धीरे स्टार्ट कर देगा और इसको अगर हम लोग लड़ाई नहीं कर पाएंगे, यहाँ पे चारों तरफ जो है एपोक्लिप्स छा जाएगा और यहाँ पे बहुत सारे गंदे गंदे जो है मॉन्स्टर्स वगैरह जो है यहाँ पे ज़ॉम्बी वगैरह जो है यहाँ पे स्पॉन होने लगेंगे, लेकिन हम लोग जो उसको फाइट नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए हमें चाहिए एक अच्छा सा गाड़ी, और जो है लेस्टर के पास, क्योंकि उसके पास हर चीज का हल जो है उसके पास होता है और हमेशा उसके पास एक ऐसी गाड़ी रहती है ना, उस गाड़ी को खास खास दिनों के लिए वो यूज करता है। जैसे कि मान लो हम लोग जो है कोई चोरी करने जा रहे हैं या फिर बड़े हाथ मारने जा रहे हैं, तो उस हिसाब से जो है वो उस गाड़ी को यूज करता है। लेकिन अब वो घड़ी आ चुकी है जब उस गाड़ी को हम लोग यूज करने वाले हैं, और वो उस गाड़ी को एक ऐसी खुफिया जगह पे रखता है ताकि किसी को भी उसके बारे में भनक तक ना लगे। अब भले ही ज़ॉम्बीज का रफ्तार जो है वो स्टार्टिंग पे कम हो, फिर भी भैया वो खतरनाक है। अब जीने के लिए हमें चाहिए थे खाना और गोली, ताकि दुश्मनों से हम लोग लड़ सके, क्योंकि लेस्टर ने पता लगाया था ये जो वायरस है ये लॉस सैंटोस के ही किसी ना किसी लैब से ये फैला है, और जिन लोगों ने ये वायरस को फैलाया ना और जिन लोगों ने इस वायरस को बनाया है वो नहीं चाहते कि लॉस सैंटोस में कोई भी रहे, कोई भी आम इंसान यहाँ पे रहे, ताकि जब सारे लोग मर जाए ना तब वो एक नया लॉस सैंटोस यहाँ पे क्रिएट कर सके, अपना एक बहुत बड़ा इन्वेंशन कर सके। इसलिए उन लोगों ने कुछ गुंडे लोगों को भी यहाँ पे तैनात करके रखा है नगर निगरानी करने के लिए, और उनको साफ साफ शब्दों में कहा गया है अगर सिटी में कोई भी विजिटर्स, कोई भी सर्वाइवर्स अगर दिखे तो उनको सीधा मार देना। इसलिए उनसे और ज़ॉम्बीज से फाइट करने के लिए मैं चाहता हूँ एमुनेशन के शॉप पे थोड़ी सी गन और गोली खरीदने। अच्छे अच्छे गन्स खरीदने के बाद मैं जाता हूँ सलून पे बाल कटवाने के लिए, लेकिन वहां जाने के बाद मुझे पता चलता है वहां तो चोरी हो रही है, क्योंकि चोर लोगों की यही तो सही टाइम है चोरी करने का और चोरी करने के बाद अमीर बनने का। लेकिन मैंने उन मेम साहब की हेल्प करी, चोर को मारा और पैसा लेके वापस उन मेम साहब को लौटाया। अब वायरस धीरे धीरे अपना असर दिखाना शुरू करता है। आसपास के अड़ोस पड़ोस में से एक दो ज़ॉम्बीज हमारे घर पे भी आए थे, कुछ कुछ को तो मैंने बहुत बुरी तरह से मारा। और इस एपोक्लिप्स में हमें जो है खाने पीने का भी ध्यान रखना होगा, मतलब टाइम टू टाइम जो है हमें खाने के साथ साथ पानी भी पीना पड़ेगा, वरना भैया हम लोग डिहाइड्रेशन से मर भी सकते हैं। तो हमारा पहला मिशन होगा जितने भी यहाँ पे सर्वाइवर्स बचे होंगे उनको एक सेफ जगह पे लाना और एक आर्मी संगठन खड़ा करना, और दूसरा जिन्होंने इस वायरस को बनवाया है उनको ढूंढ के खत्म करना, और जिन्होंने इस वायरस को बनाया है उनसे इस वायरस का वैक्सीन बनवाना, ताकि इस महामारी को हम अंत करके लॉस सैंटोस को खत्म होने से बचा सके। सर्वाइवर्स को ढूंढते ढूंढते जब थोड़े बहुत सर्वाइवर्स मिले थे तो उनसे मैं बात कर रहा था, और बात करते करते कुछ को तो मैं फ्रेंड्स भी बनाता हूँ, लेकिन वहां पे ज़ॉम्बीज के साथ साथ बाद में दुश्मन भी हम पे हमला बोलने आ जाते हैं, जिसके कारण बहुत सारे सर्वाइवर्स हम खो देते हैं, बस एक को ही हम लोग बचा पाते हैं। उसके बाद घर आता हूँ तो देखता हूँ वहां पे ट्रेवर, लेस्टर और फ्रैंकलिन भी आ चुका था, और हमने वहां पे बहुत देर तक प्लानिंग की। लेस्टर ने बोला हमारे पास अभी जो भी सामान है वो आज या तो कल खत्म हो जाएंगे, तो हमें रिसोर्सेज भी कलेक्ट करते रहना होगा ताकि दुश्मनों से भी हम डट के सामना कर पाए। तो सारा कुछ प्लानिंग करने के बाद लेस्टर ने माइकल और ट्रेवर को भेजता है मिलिट्री बेस पे रिसोर्सेज लाने के लिए, और वो इस वायरस को कैसे रोका जाए उस पर रिसर्च करेगा, और इन सबको प्रोटेक्ट करने के लिए फ्रैंकलिन उनके साथ रहेगा। लेकिन हम ज़ॉम्बीज का सामना ऐसे नहीं कर सकते, ऐसे गाड़ी हो सकते हैं हम लोग इनको टक्कर भी मारेंगे तो ये फूट जाएगा भाई। तो हमें जो है इसके लिए एक तगड़ी गाड़ी चाहिए थी जो लेस्टर ने खुफिया सीक्रेट जगह पे रखा था। तो हमें सबसे पहले तो उसको जाके लेके आना होगा, जिसके बारे में तो हमें पता है लेकिन किसी और को पता नहीं है। हम भी गए फटाफट उस वाले लोकेशन पे जहां पे लेस्टर ने अपनी गाड़ी को रखा था, लेकिन वहां तक पहुंचते पहुंचते रात हो चुकी थी, और रात में ज़ॉम्बीज का खौफ और भी ज्यादा बढ़ जाता है। वहां पे इतने सारे ज़ॉम्बी स्पॉन हो रहे थे कि सबको मारते मारते ट्रेवर के तो सारे एमोज ही खत्म हो गए। मेरे पास भी थोड़े बहुत जो भी एमोज बचे हुए थे, लेकिन अगर ऐसे ज़ॉम्बीज आते गए तो मेरे पास भी और एमो बचेगा नहीं। फटाफट ज़ॉम्बीज को, जितने भी वहां पे ज़ॉम्बीज थे उनको मार के गाड़ी की तलाश करने लगा, और गाड़ी मिलते ही उस पर बैठ के हम दोनों वहां से फटाफट निकल गए। लेकिन खतरा अभी भी टला नहीं था। हमें जाना था मिलिट्री बेस पे, पर हम रात में वहां पे जाना नहीं चाह रहे थे। तो हमने वहां पे एक जगह को देख के हमने गाड़ी को अपना रोका, सोचा कि भैया यहाँ पे हम लोग सेफ हो जाएंगे, लेकिन भैया ये सोच बहुत ही ज्यादा गंदा था भाई। वहां पे ज़ॉम्बीज तो हम पे अटैक करने आ ही रहे थे, साथ में दुश्मन भी आ चुके थे, लेकिन वहां पे ज़ॉम्बीज का तादाद इतना होने के कारण वो लोग तो सर्वाइव नहीं कर पाए, और हम लोग भी डर गए क्योंकि वहां पे इतने सारे ज़ॉम्बीज हो रहे थे। तो हमने आओ ना देखा ना ताओ, वहां पे कोई भी गाड़ी उठाया और वहां से रफू चक्कर हो गया। वहां से इतना तेजी के साथ भागा कि पूछो मत। बाद में मैंने देखा कुछ सर्वाइवर्स बीच पे सर्वाइव करने की कोशिश कर रहे थे, तो मैंने फटाफट ट्रेवर को बोला कि गाड़ी लेके जो है घर पे पहुंच, मैं घर पे मिलूंगा, और मैं जाने वाला था उनको बचाने के लिए। वहां पे भी इतने सारे ज़ॉम्बी स्पॉन हो रहे थे कि भैया पूछो मत, सबको मारते मारते जब मैं थक चुका था तो मैंने जो है वहां पे कुछ लोगों को मैं बचा पाया था, लेकिन सारे लोगों को मैं बचा नहीं पाया था। तो जितने भी बचे लोग थे उनको लेके मैं गाड़ी बदल बदल के वहां से भागा, क्योंकि अभी हमें जाना था मिलिट्री बेस पे रिसोर्सेज कलेक्ट करने के लिए, अगर होंगे तो। मिलिट्री बेस पे जैसे ही हम लोग पहुंचे तो वहां का नजारा भाई देखने लायक था भाई। इतने सारे तगड़े तगड़े गाड़ी, प्लेन्स, हेलीकॉप्टर्स, लेकिन बहुत सारे थे भाई, लेकिन सारे के सारे टूटे हुए भाई। हमें तो पता नहीं चल रहा था कि भाई कौन सा जो है वो चलेगा भी या नहीं। हमें जो है डर इतना लग रहा था। वहां पे सारे के सारे सैनिक जो भी थे, आर्मी के लोग जो भी थे, वो सारे लोग जो है इन्फेक्टेड हो चुके थे और ज़ॉम्बी में तब्दील हो चुके थे। और वहां पे इतने सारे ज़ॉम्बीज थे भाई पूछो मत। हम लोग जो इतने डर गए ना, इतने डर गए, तो वहां पे जो भी मिलता फटाफट उसको लेने लगे और वहां से निकलने लगे। और वहां पे हमें एक दो हेलीकॉप्टर्स भी दिख रहे थे, दूर से लग रहा था शायद ये नहीं चलेगा, लेकिन नसीब अच्छा होने के कारण वो ठीक से चलने लगा, तो हम लोग जो है थोड़ी सी राहत पाई। और उसके बाद हेलीकॉप्टर लेके वहां से उड़ के हम लोग जो अपने बेस पे आने लगे। हेलीकॉप्टर को ठीक ठाक से लैंड कराने के बाद सर्वाइवर्स को घर पे रखा और ड्राइवर के साथ वापस गया और कुछ सर्वाइवर्स को बचाने के लिए। लेकिन दिक्कत यह था कि हमारे पास सर्वाइवर्स तो बहुत सारे थे, लेकिन गाड़ी थी तो सिर्फ एक, जिसमें सिर्फ दो ही लोग बैठ सकते थे। तो हम भी एक और गाड़ी की तलाश करने लगे। थोड़ी दूर पे हमें एक गाड़ी दिखती है और लकीली वो ठीक था भाई, हम लोग उसको चला सकते थे। लेकिन अभी भी टेंशन खत्म नहीं होता है, इसमें भी हम लोग सिर्फ दो ही लोग बैठ सकते थे। तो अब हम एक और गाड़ी को ढूंढना तलाश करते हैं, ज्यादा से ज्यादा जो है हम लोग लोग बैठा सके। तो दो गाड़ी होंगे तो एक को जो है मैं चला के लेके चला जाऊंगा और एक को ड्राइवर चला के लेके चला जाएगा। इसी के चक्कर में हम लोग एक और गाड़ी की तलाश करने लगे। तो मैं एक जन को गाड़ी पे बैठाया और गाड़ी को भगाते भगाते थोड़ी दूर, मतलब थोड़ा स्लो स्लो चलाते चलाते मैं जो है गाड़ी की तलाश करने लगा था। और बाकी जितने भी सर्वाइवर्स थे वो ड्राइवर के साथ गाड़ी के पीछे पीछे आने लगे। बीच बीच में उनको भी बैकअप में देता रहा ताकि उनको कोई खतरा ना हो और उनपे कोई हमला ना कर दे। लेकिन थोड़ी देर पे भैया फ्यूल ही खत्म हो जाती है भाई गाड़ी की, और भाई तब रात भी हो रही थी और लड़ाई के बीच में कुछ सर्वाइवर्स मारे भी जाते हैं और कोई ना मरे इसलिए सबको फटाफट गाड़ी पे बैठाया और जितना जल्दी हो सके निकल गया और जाने लगा दूसरे सर्वाइवर्स को बचाने। लेकिन एक जगह पे जाके देखा तो वहां पे गाड़ी को ही ब्लॉक करके रख दिए थे ज़ॉम्बीज लोगों ने। हम सब ने मिलकर गाड़ियों को हटाया और फिर जाने लगे सर्वाइवर्स को बचाने। वहां पहुंचे तो पहले तो उन लोगों ने हम पे शक किया, लेकिन माइकल ने उनको समझाया हम भी सर्वाइवर्स हैं, हमें हमसे डरने की कोई बात नहीं है, हम आपको नुकसान करने के लिए नहीं आए यहाँ पे, हम लोग आपको बचाने के लिए आए यहाँ पे। तो वो लोग समझ गए, वो लोग हमारे दोस्त बन चुके थे। लेकिन यहाँ पे भी एक और प्रॉब्लम थी, हमारे पास गाड़ी तो थी एक और वो भी ज्यादा फ्यूल उसमें था नहीं, तो हमें चाहिए थे एक और गाड़ी, मतलब बैकअप के लिए जो है हमें एक और गाड़ी चाहिए थे। मतलब अगर ये गाड़ी जो है खराब भी हो जाती है रास्ते में तो हम लोग जो बैकअप के तौर पे हम लोग उसको यूज कर सके। लेकिन यहाँ पे गाड़ी तो बहुत सारे थे, लेकिन सारे के सारे जो है टूटे हुए फूटे हुए, सब कुछ खराब हो गए, मतलब सारे के सारे गाड़ी जो है वो खराब हो चुके थे। और तभी सर्वाइवर्स में से दो बंदों ने कहा हम इसको ठीक कर सकते हैं, तो वो लोग गाड़ी को ठीक करने लगे और हम लोग देने लगे उनको बैकअप।
और थोड़ी देर के बाद हमारा भी काम हो चुका था और साथ ही में हमारे मैकेनिक सर्वाइवर्स के काम भी हो चुके थे। जाके देखा तो उन लोगों ने भाई क्या कमाल का रिपेयर करा था भाई। साथ में भैया हमारे वाइन हुड जो गाड़ी था ना उसको भी रिपेयर करके ठीक कर दिया भाई। जो छत खुला हुआ था ना उसको भी ढक दिया भाई। तो सभी सर्वाइवर्स को गाड़ियों में बैठा के दोनों गाड़ियों के साथ हम लोग निकल पड़े थे अपने घर की तरफ। कुछ कुछ लोगों को मैं अपनी गाड़ी पे बैठा के लेके जा रहा था और बाकियों को ड्राइवर अपनी गाड़ी में बैठा के लेके आ रहा था। लेकिन ज़ॉम्बीज के चलते वो लोग भी बचे नहीं थे, जो लोग गाड़ियों को ठीक कर रहे थे वो लोग भी बचे नहीं थे, क्योंकि रास्ते में हमारे साथ जो है लड़ाई हो चुकी थी। हमारी गाड़ी जो है पलट गई थी एक पहाड़ी के चोटी से और वहां पे जो है बहुत हमले हुए थे और सारे के सारे सर्वाइवर्स जो है उनको बचा नहीं पाए। वापस जाते हैं हम लोग कुछ और सर्वाइवर्स को बचाने के लिए और वहां पे हम लोग सिर्फ दो सर्वाइवर्स को बचा पाते और उन सर्वाइवर्स को हम लोग लेके आने लगे अपने घर पे। और मैं जहाँ पे मैं अपनी गाड़ी को ज़ॉम्बीज के बगल बगल से होते हुए लेके आ रहा था, वहां तो ड्राइवर भैया उनको मसल मसल के लेके आ रहा था भाई, उनके ऊपर गाड़ी चढ़ा चढ़ा के लेके आ रहा था भाई। घर आया तो लेस्टर को अच्छा लगा ये देख के हमने कुछ सर्वाइवर्स को बचा के लेके आए थे। लेकिन हमें इस चीज का भी ध्यान रखना था कि लोग जितने ज्यादा होंगे खाने पीने की समस्या भी उतना ज्यादा बढ़ेगा। जब ये ख्याल मेरे मन पे आया ना तो मैं फटाफट जो है मैं जाने वाला था शॉप पे और जाके कुछ खाना पीने के सामान जो है वो लेके आने वाला था। लेकिन लेस्टर ने हमें रोक दिया, बोला कि अभी माहौल जो वो ठीक नहीं है, आसपास बहुत सारे दुश्मनों के लोग हैं, उनको अगर हमारे अड्डे के बारे में पता चला तो बहुत बड़ी समस्या हो सकती है। तो इसलिए जब तक माहौल शांत नहीं हुआ तब तक हमें यहाँ पे मजबूरन रुकना पड़ा। थोड़ी देर के बाद लेस्टर बताता है अब माहौल थोड़ा शांत हो चुका है, अब तुम लोग जा सकते हो, लेकिन जैसे ही सामान मिले तो तुरंत ही वापस आना। थोड़ा आसपास घूमने के साथ ही साथ हमें जो एक दुकान दिख जाता है, लेकिन वहां जाने से पहले भैया इनसे तो हमें निपटना पड़ेगा ना। थोड़े बहुत ज़ॉम्बीज को मार के फटाफट जाता हूँ दुकान में और जाके सामान को लेने लगता हूँ, लेकिन तभी आ जाता है दुश्मन के लोग, जैसे तैसे करके उनको मारने लगा और फिर सारे के सारे सामान को लेके फटाफट वहां से निकल गया। लेकिन तभी हुआ वो जो होना नहीं चाहिए था, क्योंकि भैया हमने दुश्मनों को अभी अभी मारा है और वो लोग बस आते ही होंगे। तो भैया हम लोग जैसे तैसे दुश्मनों की गाड़ी को लेके वहां से थोड़ा दूर आए ताकि हम लोग जो है थोड़ा सा सेव हो सके। लेकिन इस गाड़ी को चलाना मतलब मुसीबत को अपने सर पे लेके चलने जैसा है। इसलिए मैंने ड्राइवर को बोला कि ड्राइवर तू अलग जा, मैं भी अलग जाता हूँ और एक एक गाड़ी को हम लोग ढूंढते हैं। क्या पता तुझे अगर गाड़ी मिलता है तो तुझे तू मुझे जो है कॉल करके बोल देना, अगर मुझे मिलेगा तो मैं तुझे कॉल करके बोल दूंगा। क्योंकि उनकी गाड़ी अगर हम लोग चलाएंगे तो हो सकता है कोई ट्रैकर वगैरह कोई भी रखा हुआ होगा और हमें जो है वो लोग ढूंढते हुए पकड़ सकते, कुछ भी हो सकता है। और ऐसे ही गाड़ी ढूंढते ढूंढते मैं एक ऐसी जगह पे पहुंचता हूं जहां इस वायरस ने उसके नक्शे को ही चेंज कर दिया था भाई। हर तरफ बस तबाही और तबाही। वहां पे इतना डर लग रहा था ना मुझे, और वहां पे इतने सारे ज़ॉम्बीज एक के बाद एक के बाद एक के बाद आए जा रहे थे आए जा रहे थे। अगर मैं यहाँ पे ज्यादा देर तक रुका या तो मैं मारा जाऊंगा, क्योंकि एमओ तो खत्म हो जाएंगे ना। तो इसलिए फटाफट वहां पे जो भी मैं लेने आया था उसको लेने लगा, क्योंकि गाड़ी हमें चाहिए थे। तो यहाँ पे गाड़ी तो बहुत सारे थे, लेकिन विस्फोट होने के कारण लगता है ये सारे के सारे जो दरवाजे हैं ना वो जम गया होगा, इसलिए कोई भी मैं किसी को भी खोल नहीं पा रहा था। और भैया चाहे जो भी हो जाए हमें गाड़ी तो ढूंढना ही था ना, इसलिए भैया मैं वहां से निकल भी नहीं पा रहा था और हर एक गाड़ी को जाके चेक कर रहा था कोई तो गाड़ी खुल जाए और मैं उसको लेके यहाँ से फटाफट निकल जाऊं। और मैं इसीलिए वहां पे बहुत देर तक रुका रहा गाड़ी को ढूंढने के तलाश में। और तभी जो है इसी दौरान ड्राइवर का कॉल आता है, बोलता है उसे एक गाड़ी मिल चुकी है। मैं बोलता हूँ जहां पे हम लोग पहले रुके थे गैस स्टेशन में, वहां पे आजा, मैं थोड़ी देर बाद वहां पे पहुंचता हूँ। गया तो देखा भाई ड्राइवर ने क्या गाड़ी ढूंढा है भाई, क्या औसम गाड़ी है। लेकिन आसपास देखा तो दुश्मन भी हम पे हमला बोलने के लिए आ रहे थे और मैंने ना आओ ना देखा ना ताओ, मैं जितना जल्दी और जितना तेजी के साथ हो सके गाड़ी को भगाने लगा और आ गया घर पे। उसके बाद हम लोग कोई भी काम नहीं कर पा रहे थे, लैपटॉप या फिर कोई भी काम हम लोग नहीं कर पा रहे थे, चार्जिंग खत्म हो जाता तो इसलिए कोई भी हम लोग काम करेंगे तो इसके लिए हमें चाहिए थे इलेक्ट्रिसिटी, और अगर इलेक्ट्रिसिटी ही नहीं होगा तो आगे चल के हमें जो है बहुत प्रॉब्लम सामना करना पड़ सकता है। तो सर्वाइवर्स में से किसी एक ने बोला कि भाई वो ठीक कर सकता है उसको, तो मैं और ड्राइवर फटाफट उसको लेके वहीं पे जाता हूँ जहां पे वो बोल रहा है कि वो उसको ठीक कर सकता है, उसके लोकेशन पे मैं जाने लगता हूँ। और इस बंदे ने अगर इसको ठीक कर दिया ना तो पूरे सिटी में वापस से इलेक्ट्रिसिटी आ जाएगी। लेकिन जाते ही हमने देखा कुछ बंदे वहां पे पहले से ही मौजूद थे, तो हमें तो पहले लगा कि वहां पे वो लोग तो कुछ गैंग के मेंबर्स होंगे, लेकिन बाद में पता चला ये लोग भी सर्वाइवर्स थे। मैंने बोला कि तुम लोग जो है हमारे साथ चलो, लेकिन उन लोगों ने बोला कि हम लोग किसी के पल्ले नहीं पड़ेंगे क्योंकि हमें जो है सर्वाइव करना आता है, हम लोग यहाँ वहां जाके रह लेंगे, हमारे आपकी कोई भी चीजें नहीं, मतलब अकड़ू टाइप का थे भाई वो लोग। और वहां से उनसे बात करते करते भाई इतने सारे ज़ॉम्बीज़ अचानक से हम पे हमला बोलने लगे भाई, और देखा तो भैया सर्वाइवर्स जो भी थे वहां पे वो लोग भाग चुके थे। तो ज़ॉम्बीज़ को मारते हुए ही हम हमारे बंदे के लोकेशन पे जाने लगे और वहां पे पहुंचा तो देखा वहां पे बहुत धुआं निकल रहा था और दरवाजे के पास गया तो देखा तो दरवाजा भी बंद था। फटाफट गया, एक गाड़ी को लेके आया और दरवाजे को तोड़ दिया। वहां पे इतने सारे ज़ॉम्बीज़ आ रहे थे, उनको संभालना मुश्किल हो रहा था। फिर भी हम डटे रहे और बोला कि भाई तू जा, तू जाके उसको ठीक कर, इन लोगों को तो हम लोग देख लेंगे। थोड़ी देर के बाद मैं और ड्राइवर जब माहौल को थोड़ा सा शांत कर दिया तो उसके बाद मैं जाके देखा फटाफट कि ये ठीक हो रहा है या नहीं। तभी उसने बोला उसको कुछ फ्यूज और कुछ चीजें चाहिए थे तभी वो उसको ठीक कर सकता है। तो मैंने बिना देर किया पहले तो उसको बोला कि कोशिश करते रहो जब तक मैं लौटता नहीं हूँ, और ड्राइवर को बोला कि उसको प्रोटेक्ट करते रहे ताकि ये मर ना जाए, और निकल गया ऐसी ऐसी जगहों पे जहां पे मुझे इन सब वायर्स वगैरह मिल सकता है। मैं दो जगह पे जाने वाला था, एक तो है मिलिट्री बेस और एक है बक्सरा फैक्ट्री, और सच में हो सकता है वहां पे मुझे ये सब मिल जाए। लेकिन शायद मैंने यहाँ पे रात में आके गलती कर दी भाई, वहां का माहौल बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो चुका था रात में, तो भैया पूछो ही मत। और वहां पे मुझे कुछ बक्से भी दिखता है, लेकिन एक एक चीज को पकड़ पकड़ के देखने का टाइम मेरे पास बिल्कुल भी नहीं था, इसलिए जो भी सामान मेरे को मिला उनको बाहर रखा बक्से से और आसपास देखने लगा ताकि एक ऐसी गाड़ी मिले जिसके अंदर मैं उन सब चीजों को भर के ले जा सकूं। थोड़ी देर ढूंढने के बाद मुझे एक गाड़ी मिलती है और उसके अंदर सारे सामान को रखा और जितना तेजी के साथ हो सके वहां से निकलने लगा। सभी चीजें आने के बाद वो बंदा अपना काम शुरू करता है और माइकल और ट्रेवर उसको डिफेंड करने लगता है। भैया यहाँ पे दिक्कत तो भाई ऐसे हो रही थी क्योंकि ये ठीक नहीं हो रहा था और धीरे धीरे रात भी होने लगी थी और वो बोल रहा था कि भाई थोड़ा सा टाइम और लगेगा। तो जब काम हो रहा था तो मैंने सोचा कि उन सर्वाइवर्स के एक गाड़ी को लेकर आ जाता हूँ, जैसे ही काम खत्म होगा तो हम लोग तुरंत यहाँ से निकल जाएंगे। बहुत देर के बाद फाइनली वो उसे ठीक कर ही देता है भाई और वापस से लॉस सैंटोस में एक और बार फिर से इलेक्ट्रिसिटी आ जाती है। और जब हम लौटने लगते हैं ना तो लॉस सैंटोस को देख के भाई इतनी खुशी मिली ना भाई कि पूछो मत। भाई लॉस सैंटोस इतना खूबसूरत दिख रहा था ना, बहुत अच्छा लगा इसको देखने के बाद। और रास्ते में पता नहीं कहां से भैया दुश्मनों ने हमारे ठिकाने के बारे में पता लगा लिया था और भैया वो लोग भी घर पे आने लगे थे। अब तो उनको जैसे तैसे मारा और उनके पास एक अच्छी गाड़ी थी तो हमने उसको रख लिया क्योंकि आगे चल के हमें जो है गाड़ी की बहुत ही ज्यादा जरूरत पड़ सकती थी। अगले दिन सुबह लेस्टर बोलता है ये वायरस भले ही लॉस सैंटोस में फैला हुआ लेकिन यहीं पे बहुत सारे गैंग लीडर्स, पॉलिटिशियंस, ऐसे बहुत बड़े बड़े लोग यहाँ पे अपने आप को क्वारंटाइन रखे हुए हैं और वही लोग हैं इस आक्रामक वायरस को बनने और फैलाने का कारण। और उस पूरे दिन में हम लोगों ने तगड़ा प्लानिंग करा कैसे उनको हम लोग ढूंढ सकते हैं, कैसे उनको पकड़ के ला सकते हैं, इस टाइप के बहुत सारे हम लोगों ने जो है उस पूरे दिन में जो है हम लोग डिस्कस किए। उसके बाद लेस्टर को पता चलता है कुछ साइंटिस्ट एक खुफिया तरीके से अपना एक्सपेरिमेंट अभी भी कंटिन्यू कर रहा है, या यूं कहूं कि वो लोग चेक कर रहे हैं कि ये जो वायरस है इसकी आक्रामकता और प्रकोपता ये कितना मात्रा तक बढ़ चुका है, मतलब इसका जो लेवल है कितना लेवल तक हाई हुआ है। मतलब सोच रहे हो ये ऐसे टाइप के वो जो है वो एक्सपेरिमेंट यहाँ पे चेक कर रहे हैं वो लोग। तो लेस्टर बताता है वो किसी किसी सीक्रेट जगह पे जो है एक्सपेरिमेंट ये कर रहा है, ये एक्सपेरिमेंट जो कंटिन्यू कर रहा है। और लेस्टर को उसका एक लोकेशन के बारे में पता चल चुका था जहां पे अभी जो एक्सपेरिमेंट हो रहा है। प्लानिंग समझने के बाद माइकल और ट्रेवर फौरन निकलता है उस वाले लोकेशन की ओर जहां पे जाने के लिए लेस्टर ने बोला है। और लोकेशन पे पहुंचने के बाद वहां का नजारा बहुत ही ज्यादा देखने लायक था। लेस्टर ने जैसे जैसे बताया था वैसे वैसे सेम यहाँ पे जो है वो लोग नजर रखे हुए हैं और एक एक बंदे तो भैया दूरबीन से नजर रख रहे हैं दूर दूर तक, मतलब कोई भी बंदा आए तो ठोक देना सीधा। तो हम लोगों ने एक प्लान बनाया, हम लोगों ने सोचा कि पहाड़ के उल्टे तरफ से होते हुए हम लोग जाएंगे और फिर अचानक से उन पे हमला बोल देंगे, इससे उनके पास बचाव करने के लिए ज्यादा टाइम नहीं होगा और वो लोग हार मान जाएंगे। और वहां इतने महंगे महंगे कार्स थे जिसे देख के तो ऐसा ही लग रहा था कि भैया ये हो ना हो ये किसी बड़े गैंग का काम है। और वहां पहरेदारी बहुत ही ज्यादा तगड़ा हो रहा था, लेकिन फाइट तो भैया अब शुरू होगी।
फाइट खत्म होने के बाद हम लोग सीधा पहुंचे साइंटिस्ट को पकड़ने के लिए और पकड़ के भैया उनको बहुत धोया, बहुत पूछा और पीट पीट के पूछताछ की कि भैया कौन है, बता भाई कौन है इसके पीछे। लेकिन इतना मार खाने के बावजूद उन लोगों ने सिर्फ एक ही बात को बार बार दोहराता है। वो लोग बोले हम यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, लेकिन जब ये एक्सपेरिमेंट चूहों पे करना स्टार्ट हुआ तो लगभग सारे के सारे चूहे जो एक्सपेरिमेंट के बाद मर जा रहे थे, लेकिन उनमें से एक दो चूहे पे उस एक्सपेरिमेंट का उल्टा असर होने की वजह से वो लोग आदमखोर हो जाते हैं और फिर इसी के वजह से यह वायरस फैला। लेकिन इसके बाद की कहानी, कौन है इसके पीछे, क्यों वो ये काम कर रहा है, भाई ये जवाब तो वो दे ही नहीं रहा था। ट्रेवर को तो भाई और उसको इतना गुस्सा आ रहा था कि वो तो उन दोनों को मार ही देता। लेकिन तभी माइकल पूछता है क्या तुम लोग इसका वैक्सीन बना सकते हो या नहीं, तो वो लोग कहते हैं कि इस वायरस को बनाने में सिर्फ हम दोनों ही नहीं थे, टोटल तीस साइंटिस्टों ने मिलकर इसे बनाया है। अगर बाकी के साइंटिस्ट भी मौजूद होंगे तो ये इस महामारी को विनाश करने की दवाई भी बना सकते हैं। लेकिन उन लोगों ने यह भी कहा कि हम अभी सारे एक समय एक ही जगह पे नहीं रहते, अलग अलग जगह पे जा जाके जो हम लोग चेक करते रहते हैं वायरस जो है वो उसका प्रकोप कितना पावरफुल हुआ है, वायरस कितना तगड़ा हुआ है और कितना ज्यादा लेवल जो है वो उसका हाई हुआ है, ये हम लोग चेक कर रहे हैं। और चेक करने के बाद फिर थोड़े टाइम के बाद हम लोग उस लोकेशन को छोड़ के चले जाते हैं किसी और लोकेशन पे चेक करने के लिए। मतलब कि उन साइंटिस्ट को ढूंढना है तो हमें जो है पूरे लॉस सैंटोस का चक्कर काटना होगा, छानबीन करना होगा अच्छे से अच्छे, तभी जाके हम लोग उनको ढूंढ के पकड़ सकते हैं। तो वहां से दो गाड़ी को उठाया, एक में बैठा एक साइंटिस्ट को और दूसरे में ट्रेवर ने एक साइंटिस्ट को बैठा के हम लोग लेके आया और उनको कहा कि भैया अगर कुछ भी चालबाजी की ना तो गोली सीधा खोपड़ी पे जाएगी। घर आने के बाद बाकी सभी सवाल लेस्टर उनसे पूछता है। सवाल जवाब होने के बाद वो लोग बताते हैं हमने दो जगहों पे इस एक्सपेरिमेंट को करना स्टार्ट करा था, मिलिट्री बेस और रेगिस्तान के एक हॉस्टल पे, लेकिन ये वायरस फैला है रेगिस्तान के उस हॉस्टल से। उसके बाद वो लोग और कुछ नहीं बताते हैं तो उनको और मार पड़ी, लेकिन उसके बाद बहुत देर तक मार खाने के बाद उन लोगों ने उस लोकेशन को रिवील कर दिया। बोला कि रेगिस्तान में इसलिए हम लोग कर रहे थे क्योंकि मिलिट्री बेस में ऐसे ऐसे बहुत सारी चीजें नहीं होते हैं जो हम लोग सीक्रेटली एक खुफिया जगह पे हम लोग करते हैं। और इसके बाद और भी बहुत सारे डार्क सीक्रेट जो है वो बताते हैं वो लोग। उसके बाद जब लोकेशन के बारे में पता चल जाता है तो उसके बाद हम लोग डिस्कशन करते हैं कि कहां पे कौन जाएगा और वहां से कुछ क्लू वगैरह अगर कुछ मिल जाता है तो उनको लेके आएंगे और उसके तहत हो सकता है लेस्टर को कुछ जानकारी मिले और हम लोग इस कहां पे कौन लोग है ये इसके बारे में पता कर सके। तो इसलिए माइकल जाएगा रेगिस्तान के उस हॉस्टल में जहां से ये वायरस फैला है और ट्रेवर जाएगा मिलिट्री बेस में छानबीन करने के लिए और फ्रैंकलिन जाएगा लेस्टर के साथ क्योंकि लेस्टर को कुछ चीजें चाहिए थे ताकि वो इस मामले के बारे में और गहराई से जानकारी इकट्ठा कर सके। और जिस जगह से ये वायरस फैला था वो अब देखने लायक था भाई, कुछ बचा ही नहीं था। पूरा जगह जो है वो खंडर बन चुका था भाई। थोड़ी देर आसपास घूमते घूमते फाइनली वो खतरनाक बिल्डिंग मुझे मिल जाता है। फटाफट वहां पे जाता हूँ और हर एक रूम को अच्छे से देखने लगता हूँ। और ढूंढते ढूंढते मैं एक ऐसे रूम पे जा पहुंचा जिसको देख के लगा शायद यही वो जगह थी जहां पे इसका एक्सपेरिमेंट हुआ होगा। और देखते देखते वहां पे मुझे कुछ सामान भी दिखता है। भाई सामान के बारे में तो कोई मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता है, किसको लेना चाहिए और किसको लेना नहीं चाहिए, कुछ भी समझ में नहीं आता है। बैग पे जितने भी सामान फिट होता है, जितने भी सामान ठूस ठूस के मैंने सामान को भरा, जब बैग फुल हो गया तो मैं फटाफट वहां से निकलने लगा। आते वक्त मैंने ड्राइवर को कॉल करके पूछा उसको कुछ मिला है या नहीं, तो उसने बोला वहां पे कुछ भी नहीं है। और रास्ते में आते वक्त मेरी गाड़ी भी खराब हो गई और यहाँ पे बहुत सारे ज़ॉम्बीज भी है और मुझे कोई गाड़ी मिल भी नहीं रहा, आसपास कोई गाड़ी दिख भी नहीं रहा। तो मैंने कहा कि जहां पे है तू वहीं पे रुक, थोड़ा सेफ रह, मैं बस अभी पहुंचता हूं वहां पे। और जैसे ही ड्राइवर के पास पहुंचा तो देखा वो तो भैया ध्यान मग्न हो चुका था, जोर से पुकारा ड्राइवर, तब जाके उसकी आंख खुली भाई। और जैसे ही आंख खुली तो भैया ज़ॉम्बीज को मारने लगा भाई। कहीं उसके इस चक्कर के चलते भैया उल्टा ना पड़ जाए, तो इसलिए मैंने रिस्क नहीं लिया और ज़ॉम्बीज को मारने लगा। और फिर आने लगा घर की तरफ। अब शायद लेस्टर कुछ पता कर पाएगा ये सोच के, लेकिन तभी फ्रैंकलिन का कॉल आता है। वो बोलता है उन लोगों को आके कुछ लोगों ने बहुत बुरी तरीके से पीटा भाई, लेस्टर को भी बहुत बुरी तरह से पीट के उसको उठा के लेके चले गए। मुझे भी बहुत गंदी तरीके से मारा। मैंने बहुत देर कोशिश की लेकिन हुआ नहीं, मैं कुछ नहीं कर पाया। तो मैंने ज्यादा कुछ सोचा नहीं भाई, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था भाई लेस्टर किडनैप हो चुका है भाई। मतलब पहले तो मेरे को समझ में नहीं आ रहा था ये चीज कि लेस्टर को किडनैप करा, तो उसके बाद मैंने ना ना देखा ना था, मेरा दिमाग घूम गया भाई लेस्टर किडनैप हो चुका है। मेरे से जितना हो रहा था भाई मैं गाड़ी को भगा रहा था, और तब मेरे को ये चीज समझ में नहीं आ रहा था भाई लेस्टर को किडनैप करके लेके चले गए थे वो लोग, फ्रैंकलिन को मार के वहां पे क्यों छोड़ के चले गए वहां पे। मेरे को तो पहले तो समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था, उसके बाद बाद में पता चला कि लेस्टर ही क्यों, मतलब अब मेरे को समझ में आ रहा था कि पूरी की पूरी कहानी, क्योंकि इस वायरस को फैलाने के पीछे हाथ किन किन लोगों का है वो लेस्टर ऐसे धीरे धीरे करके तो रिवील कर देगा, एक्सपोज कर देगा उनको। इसी के लिए भाई लेस्टर को किडनैप करके वो लोग लेके चले गए। इसका मतलब ड्राइवर लेस्टर की जान खतरे में है यार। लेकिन सबसे पहले हमें ये डर लग रहा था कि फ्रैंकलिन को कोई ज़ॉम्बीज ने काट ना ले भाई, अगर ज़ॉम्बीज ने काट लिया तो वो भी ज़ॉम्बी बन जाएगा। ये हमें बहुत ही ज्यादा गंदा वाला सीन हो रहा था भाई, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन वहां पे जाने के बाद देखा तो वहां पे नजारा तो कुछ और ही था। मतलब बहुत सारे बंदों को जो है फ्रैंकलिन ने मारा था। मतलब आप एक बात सोचो, यहाँ पे इतने सारे बंदों को इसने मार दिया था, तो फिर आए कितने लोग थे? मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था भाई। एक तरफ भाई कुछ भी दिमाग काम नहीं कर रहा था भाई, एक तरफ ये लेस्टर किडनैप हो चुका है और दूसरे तरफ फ्रैंकलिन जो अधमरा हालत में यहाँ पे पड़ा हुआ है। भाई कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, भाई दिमाग घूम रहा था, भाई बचाऊं तो बचाऊं किसको। वहां पे जितने भी ज़ॉम्बीज थे वहां पे उनको मारा और उनको वहां से हटाया और उसके बाद ढूंढने लगा ताकि हम लोग जो है कुछ तो इसको जो है सेफली हम लोग कहीं ना कहीं तो लेके जा सके। तो उसके बाद हम लोग ढूंढने लगे एक गाड़ी ताकि हम लोग उसको लेके जा सके। उसके बाद ट्रेवर माइकल को बोलता है तू फ्रैंकलिन को लेके घर चला जाए, इसका तुरंत इलाज होना जरूरी है वरना ये कुछ भी हो सकता है, कुछ अनहोनी हो जाएगी। लेकिन माइकल को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था उस टाइम। वो नहीं चाहता कि वो जो है वो अकेला ट्रेवर को वहां पे भेजे, क्योंकि कुछ भी हो सकता है और छोटी सी भी गलती के कारण वो जो है ट्रेवर को भी खतरे में नहीं डाल सकता था। तो इसलिए माइकल बोलता है नहीं, मुझे थोड़ी देर सोचने का टाइम दे, मैं कुछ हल जरूर निकालूंगा, मुझे थोड़ा सा टाइम दे दे, तब तक तू जो है फ्रैंकलिन के पास बैठ। कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, अकेला ट्रेवर को वहां पे भेजेगा तो कुछ भी हो सकता है। वो लोग गुस्से में जो है लेस्टर को मार सकते हैं, फ्रैंकलिन को मार सकते हैं, तो ट्रेवर को भी मार सकते हैं। यहाँ पे फ्रैंकलिन जो है तड़प रहा है और वहां पे लेस्टर जो है पता नहीं वो लोग क्या कर रहे होंगे उनके ऊपर। भाई बचाओ तो बचाओ किसको, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। फ्रैंकलिन का अगर इलाज नहीं हुआ तो ये मर भी सकता है, लेकिन क्या होगा आगे? क्या माइकल बचा पाएगा लेस्टर को? और क्या समय रहते फ्रैंकलिन का इलाज हो पाएगा? और क्या माइकल उस बंदे लोग को पकड़ पाएगा जो इस वायरस को फैलाने के पीछे है? जानेंगे नेक्स्ट हंड्रेड डेज में। तो I know आपको ये हंड्रेड डेज बहुत अच्छा लगा होगा। तो भाई अगर आपको नेक्स्ट हंड्रेड डेज देखना है तो मिस ना हो जाए, तो इसलिए Subscribe वाला बटन को दबा देना, ऑल ऑप्शन पे सेट कर लेना ताकि वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे ना तो एक लाइक जरूर कर देना। तो चलो आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।